नमस्कार, आप देख रहे हैं Headlines Bihar और मैं हूं आपके साथ प्रियांक सौरभ। बिहार के पूर्व सीएम और राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव जेल में हैं, सजा याफ्ता है, फिलहाल रांची के RIMS में अपना इलाज करा रहे हैं। चारा घोटाला के मामले में वो सजा काट रहे हैं और खराब स्वास्थ्य की वजह से वो रांची के RIMS में भर्ती है। बताया जा रहा है कि बहुत जल्द उन्हें एम्स में ले जाया जाएगा, लेकिन इसी बीच अब लालू समर्थकों के बीच एक बड़ी खबर आ गई है लालू प्रसाद यादव को लेकर। दरअसल लालू प्रसाद यादव से जुड़ी हुई एक Lalu Chalisa का विमोचन किया गया है। दरअसल आज शनिवार है और शनिवार के दिन आपको पता ही होता है कि किस तरीके से रांची के RIMS में उनसे तीन लोग मुलाकात करने पहुंच सकते हैं। तो आज मुलाकात करने पहुंचे कई नेता, जिसमें अभय कुमार सिंह भी थे जो कि राजद के झारखंड प्रदेश अध्यक्ष हैं। तो उन्होंने इस Lalu Chalisa का विमोचन किया है RIMS के बाहर ही। इस Lalu Chalisa में लालू प्रसाद यादव से जुड़ी ही बातें लिखी हुई हैं, एक चालीसा के रूप में लिखी गई है। उन्हें एक लालू समर्थक ने ही लिखा है और इस चालीसा को विमोचित किया है। वहां पर तमाम लोग जो थे, जो उनसे मिलने गए थे, लालू प्रसाद यादव से मिलने पहुंचे थे, अभय कुमार सिंह और तमाम जो उनके समर्थक थे, उन लोगों ने वहां पर Lalu Chalisa पढ़ा भी है। आपको बता दें कि लालू प्रसाद यादव की तबीयत जो है फिलहाल सही नहीं है और पिछले काफ़ी समय से वह रांची के RIMS में इलाज करवा रहे हैं। पिछले दिनों ये खबर आई थी कि उनकी तबीयत ज़्यादा बिगड़ गई है, जिसके बाद डॉक्टर उन्हें एम्स में भेजने का प्लान बना रहे हैं। ऐसे में प्रत्येक शनिवार को उनसे मिलने तीन लोग पहुंच सकते हैं, क्योंकि यह जेल मैनुअल के अनुसार तीन लोगों को इजाज़त है कि शनिवार को तीन लोग उनसे जाके मिल सकते हैं। और विशेष अनुमति लेकर तो ऐसे भी आप देखे होंगे कि नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव हो, चाहे तेज प्रताप यादव हो, राबड़ी देवी हो, ये लोग भी विशेष अनुमति लेकर मिलने पहुंच ही जाते हैं। तो ऐसे में आज शनिवार को भी कई लोग मिलने पहुंचे और इस अवसर पर लालू प्रसाद यादव पर लिखी गई है चालीसा। अभय कुमार सिंह जो कि राजद के प्रदेश अध्यक्ष हैं, उन्होंने कहा कि जिस तरीके से हनुमान जी का नाम लेने से भूत प्रेत भागते हैं, उसी तरह बिहार की राजनीति में, देश की राजनीति में लालू प्रसाद का नाम लेने से जो विरोधी होते हैं वो दूर भागते हैं, इसलिए उनकी चालीसा लाई गई है। बहरहाल लालू प्रसाद यादव की चालीसा बिहार की राजनीति और देश भर की राजनीति में क्या कुछ नया करती है, तमाम चीज़ों से हम आपको अपडेट कर रहे हैं। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।